Hello everyone, welcome to the Kapil classes for English. और आज की जो हमारी क्लास है वो कुछ वोकैब को लेकर के है कल की तरह, और रूट वर्ड से वोकैब के बारे में हम बातचीत करेंगे क्योंकि एग्जाम्स में बहुत आता है। किस तरह का आता है? A person who kills his wife, या a person who kills his parents, इस तरह के लिखा आता है कि उस इंसान को क्या बोलते हैं। तो आज का जो हमारा रूट वर्ड है वो है साइड के नाम से। साइड का साफ साफ अगर मैं मीनिंग बताऊं तो टू मर्डर, किसी का मर्डर करना। अब सबसे पहला वर्ड की अगर मैं बात करूं तो फिली, फिली मतलब चाइल्ड से है। अगर मैं लिख दूं फिलीसाइड तो इसका मतलब होता है मर्डर ऑफ वंस चाइल्ड, यानी कि अपने बच्चे की हत्या करना कहलाया जाता है फिलीसाइड। सभी के बाद में साइड आप लगाते चलें, क्योंकि अगर इस तरह लिखूं तो बार बार साइड रिपीट होगा। सिंपल बोलिए आप, फिलीसाइड का मतलब होता है मर्डर ऑफ वंस चाइल्ड, यानी कि अपने बच्चे की हत्या करना। फिर आता है फीटस, फीटस भ्रूण, तो फीटसाइड होता है इसमें, फिटिसाइड बोलेगा ये वर्ड। फिटिसाइड का मतलब होता है भ्रूण हत्या जिसे हम बोलते हैं, यानी कि जो पेट में ही बच्चा रहता है उसकी हत्या कर देना, तो इसे हम बोलते हैं फिटिसाइड। नेक्स्ट आता है फ्रेट्रीसाइड। फ्रेट्रीसाइड का मतलब होता है ब्रदर से, मर्डर ऑफ वंस ब्रदर, तो इसको बोलते हैं फ्रेट्रीसाइड। और अगर मर्डर ऑफ वन सिस्टर आ जाए तो इसको हम बोलेंगे sororicide. Murder of one sister के लिए हम बोलते हैं सोरोरिसाइड। नेक्स्ट आता है जेनो। जेनो का मतलब होता है रेस, पूरी जाति जिसे हम बोलते हैं। तो अगर पूरी जाति की हत्या का वो क्या आती है तो हम बोल सकते हैं जेनोसाइड। होमिसाइड, होमिसाइड का मतलब होता है मर्डर ऑफ अ पर्सन, किसी पर्सन की हत्या। अब चाहे वो मैन हो चाहे वो वुमेन हो, आप ही मत सोचना कि अगर पर्सन आ गए तो मैन ही होगा, नहीं। होमिसाइड का मतलब दोनों में से किसी एक की हत्या हो सकती है, वो मैन भी हो सकता है वो वुमेन भी हो सकता है। ए पर्सन जिसने किसी मैन या वुमेन की हत्या की हो तो वो कहलाया जाता है होमिसाइड। का मतलब होता है मैन या वो मर्डर ऑफ पर्सन, किसी पर्सन की हत्या। मैन वुमेन दोनों में से कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट आता है इन्फेंट। इन्फेंट का मतलब होता है शिशु, नवजात शिशु जिसे बोलते हैं, जो लगभग एक साल का होता है। तो अगर एक साल के बच्चे की हत्या है, मर्डर ऑफ ए चाइल्ड, यानी कि नवजात शिशु जिसे हम बोलते हैं, एक साल से बच्चे की अगर हत्या कम है, एक साल से बच्चा कम है, तो उसे हम बोलते हैं इन्फेंटिसाइड। नेक्स्ट आता है मैट्रिसाइड। मैट्री से मदर हो सकते हैं आप, आपने सुना होगा मैटरन अंकल मामा जी को बोलते हैं। तो मैट्रिसाइड होता है मर्डर ऑफ वंस मदर, अपनी मामा की हत्या करना। पैट्रिसाइड होता है मर्डर ऑफ वंस फादर, अपने फादर की हत्या। पेरिसाइड होता है दोनों में से, दोनों की हत्या, सॉरी। अगर पेरिसाइड लिखा जाए तो इसमें लिखा जाएगा मर्डर ऑफ वंस पेरेंट्स। देखिए मैट्रिसाइड तो ममा के लिए आएगा केवल मम्मी के लिए, पैट्रिसाइड केवल फादर के लिए है, लेकिन अगर दोनों की हो तो पेरिसाइड आ जाएगा, क्योंकि पेरेंट्स का मतलब दोनों होता है। फिर आता है रेजिसाइड। रेजिसाइड में या तो किंग या क्वीन, दोनों में किसी की हत्या। फिर आता है सुसाइड, ये तो अपनी हत्या पता ही है आपको, अपने आप को ख़त्म कर लेना, तो सुसाइड। फिर आता है अक्सोरिसाइड। अक्सोरिसाइड का मतलब होता है मर्डर ऑफ वंस वाइफ, अपनी वाइफ की हत्या, हत्या, अपनी वाइफ की हत्या करना। फिर आता है मैरिसाइड, मैरिज, मेरिटिसाइड। फिर आता है मेरिटिसाइड। मेरिटिसाइड का मतलब होता है मर्डर ऑफ वंस हस्बैंड, अपने हस्बैंड की हत्या।
तो ये कुछ पार्ट था हमारा जो रूट वर्ड से आपको याद करना है। कोशिश करें कि आप इस तरह जो वर्ड्स रूट वर्ड से याद हो सकते हैं, अगर आप उस तरीके से याद करेंगे तो बहुत अच्छी तरह से आपको याद हो जाएगा। अगर कोई क्वेश्चन क्वेरी आपकी है so kindly write in the comment box, kindly subscribe the channel, like and share also. Thank you very much, God bless you, take care and bye bye.